नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बिहार में कृषि विभाग में नई भर्ती आई हुई है, संपूर्ण इसका हम डिटेल्स बताएंगे, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। देखिए बिना एग्जाम का इसमें दोस्तों सिलेक्शन है, यानी इसमें एग्जाम नहीं होगा और फॉर्म अप्लाई करने का जीरो रुपये फी है, तो सबको फॉर्म जरूर अप्लाई करना चाहिए। क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, कैसे सिलेक्शन होगा, एग्जाम नहीं है तो कैसे सिलेक्शन होगा, और दोस्तों अच्छा खासा पोस्ट पर वैकेंसी है, संपूर्ण डिटेल्स बताते हैं। इसमें तीन चार प्रकार का पोस्ट है, लेखपाल का है दोस्तों, क्लर्क का जिसको बोल सकते हो, तो ऐसा ऐसा पोस्ट वैकेंसी है, सारा कुछ बताते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, इसमें बिहार में कृषि विभाग के तहत वैकेंसी है, टोटल एक हज़ार इकतालीस पोस्ट है और जो फॉर्म है ना ऑनलाइन आपका भरा जाएगा, ठीक है। Last date already form start हो चुका है और लास्ट डेट की अगर हम बात करें ना, ये दोस्तों आपका पंद्रह अप्रैल तक फॉर्म भरे जाएंगे, तो कोशिश करना पहले फॉर्म भर देने का, लास्ट में क्योंकि सर्वर वगैरह स्लो हो जाता है। जैसे कि मैंने बताया जीरो रुपये अप्लाई करोगे, पैसा नहीं लग रहा है, तो मोस्ट आपका जरूर अप्लाई करना चाहिए जरूर, ठीक है। देखो इसमें आपका चार प्रकार का पोस्ट है। पहला पोस्ट है दोस्तों प्रखंड तकनीकी प्रबंधक, इसमें दो सौ अट्ठासी पोस्ट है। इसका सैलरी दोस्तों तीस हजार स्टार्टिंग है, तीस हजार सैलरी मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा देखो देखो दोस्तों सहायक तकनीकी प्रबंधक का अगर बात करें ना तो पाँच सौ सतासी पोस्ट है, पच्चीस हजार स्टार्टिंग सैलरी है इसका। बाकी लेखपाल का सबसे पॉपुलर पोस्ट में से एक एक सौ साठ पोस्ट है, साढ़े बाईस हजार का सैलरी है। बाकी अंशुलिपिक सह लिपिक का छह मात्र पोस्ट है, बाईस हजार पाँच सौ सैलरी मिलेगा। ये दोस्तों कुछ पोस्ट है। और बहुत सारे बच्चे हमने एक वीडियो ऑलरेडी किया हुआ था तो पूछ रहे थे क्या सर ये जॉब सरकारी है प्राइवेट कैसे है, सारा कुछ आपको बताएंगे आगे, ठीक है। देखो एज इसमें दोस्तों जो ले रहा है ना अठारह से लेकर सैंतीस साल तक मांग रहा है जनरल वालों बच्चों का, ठीक है। बाकी दोस्तों अलग अलग छूट भी है, हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। देखिए उससे पहले दोस्तों आपको पता है ना कि बिहार में दोस्तों बिहार बीएड का फॉर्म निकला हुआ है और उसके बारे में आप लोग पूछ रहे थे सर कौन सी बुक्स हम तैयारी करें, तो ये दोस्तों आप जो बुक देख रहे हो ना, ये बुक है रुक्मिणी पब्लिकेशन का, ठीक है। बिहार बीएड के लिए सबसे बेस्ट बुक है। अब देखो इस बुक की खासियत ये बता देता हूँ। एक तो ये स्टडी पैकेज को आपको मैं दिखा रहा हूँ। स्टडी पैकेज में सारा जो सिलेबस है ना न्यूनतम पैटर्न पर आधारित ये दोस्तों बुक है, तो ये वाला बुक ले लेना है दोस्तों, ठीक है। बुक कहाँ मिलेगा? ऑनलाइन कहीं भी मिल सकता है, कोई कोई भी फ्लिपकार्ट अमेजोन से या नज़दीकी दुकान पर भी मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इनका वॉल्यूम टू भी आता है रुक्मिणी पब्लिकेशन का। ये दोस्तों आप देख रहे हो ना, ये प्रैक्टिस सेट है। प्रैक्टिस सेट की खासियत बता देता हूँ। देखो इसमें आपका छः टेस्ट सीरीज और दोस्तों देखिए पांच आपका प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर है। सॉल्व पेपर दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बाईस के बीच में एग्जाम का हुआ है ना, उसका सॉल्व पेपर, ताकि आपको आइडिया लगे किस प्रकार के एग्जाम में प्रश्न होता है। अगर आपने बीएड में फॉर्म भरा हुआ है तो रुक्मिणी पब्लिकेशन का बुक लेना सबसे अच्छा बुक है, दोनों ले लीजिएगा, एक स्टडी गाइड और दोस्तों आपका इसके अलावा आपका प्रैक्टिस सेट, ध्यान रखिएगा। ये दोस्तों एग्जाम क्रैक करने के लिए सफलता दिलाएगा। अब देखो जैसे कि मैंने आपको बताया अठारह से सैंतीस साल जनरल वालों के एज, बाकी बीसी ईबीसी और दोस्तों जनरल फीमेल कैंडिडेट है तो तीन साल का छूट मिलता है, यानी क्या हो जाएगा ये अठारह से लेकर चालीस साल तक हो जाएगा, ठीक है।
बाकी एससी और एसटी को पाँच साल का छूट मिलता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये दोस्तों अट्ठारह से लेकर आपका बयालीस साल तक हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। अब देखो ये दोस्तों आप लोगों ने देख लिया, इसमें दोस्तों एग्जाम नहीं है, सीधे भर्ती है। तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या है वो ध्यान समझिएगा। देखो इसमें परसेंटेज बेस पर आपका सिलेक्शन है। एग्जाम्पल के तौर पर देखो दसवीं का परसेंटेज देखा जाएगा, साथ में दोस्तों आपका बारहवीं का परसेंटेज देखा जाएगा, और अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है ना तो उसका भी परसेंटेज देखा जाएगा, ठीक है। ये तीन परसेंटेज के आधार पर दोस्तों आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा, जैसे दसवीं में दोस्तों एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, मान के चलो दसवीं में आपका साठ परसेंट आया हुआ है, ठीक है, बारहवीं में मान के चलो सत्तर परसेंट आपका आया हुआ है, ठीक है, बारहवीं में सत्तर मान लेते हैं, और दोस्तों ग्रेजुएशन में मान के चलो आपका अस्सी परसेंट है ग्रेजुएशन में, तीनों को जोड़ा जाएगा, कितना होता है दोस्तों, ठीक है, ये दो सौ दस आएगा तीनों को जोड़ने पर, ठीक है, यानी तीनों को जोड़कर तीन से डिवाइड किया जाएगा, तीन से डिवाइड करोगे तो क्या कितना आता है, सत्तर आता है, ठीक है। और इतना जितना आता है डिवाइड करने के बाद उसमें दोस्तों अस्सी परसेंट उसका मतलब गुना की अगर बात करें तो आप गुना कर देना जीरो पॉइंट एट से, यानी फिफ्टी सिक्स परसेंट आपका निकल जाएगा। यानी तीनों सब मतलब टेंथ में, ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन में जितना मार्क्स आया हुआ है तीन से डिवाइड कर दीजिएगा टोटल मार्क्स को, और दोस्तों आपका जीरो पॉइंट एट से गुना कर दीजिएगा। एक एग्जांपल के तौर पर हमने बताया, तो मान चलो साठ सत्तर अस्सी परसेंट आया है ना तो आपका छप्पन परसेंट मार्क्स निकलेगा, ठीक है। तो ऐसे आपका सिलेक्शन है, ऐसे परसेंटेज देखा जाएगा, ठीक है। हायर क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है, उसके आधार पर दोस्तों अलग से दोस्तों आपका यहाँ पर है नंबर, ठीक है। अब देखो दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस हमने बता दिया, पर कैसे होगा, मतलब परसेंटेज के बेस पे है, ठीक है। अब देखो आपको जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ना वो मैं आपको दिखा देता हूं, उसमें आपका सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, क्वालिफिकेशन क्या है, उसके अलावा सारा कुछ।
देखिए दोस्तों हमने जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ना ओपन कर लिया है, कृषि विभाग बिहार पटना, बिहार कृषि प्रबंधक एवं प्रसार प्रशिक्षण संस्था बोमती बिहार पटना, ठीक है। चलो नियोजन की प्रक्रिया मैं दिखाता हूँ, उसके बाद क्वालिफिकेशन वगैरह सारा कुछ आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो नीचे आओगे ना तो यहाँ पर देखो दोस्तों सिक्स पॉइंट वन नंबर नियोजन की प्रक्रिया यानी सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। अब देखो पहला पोस्ट की अगर चर्चा यहाँ पर किया गया है सातवां नंबर पॉइंट, ये दोस्तों आपका प्रखंड तकनीकी प्रबंधक और दोस्तों सहायक तकनीकी प्रबंधक पद के लिए है, ठीक है। तो इसमें अलग अलग प्रकार का पद था, तो दो पोस्ट के लिए यहाँ पर क्या है ना, देखो कुल हंड्रेड अंकों का मेगा सूची दोस्तों इस प्रकार तैयार किया जाएगा। सबसे पहले शैक्षणिक योग्यता का दोस्तों अधिकतम अस्सी अंक है, जिसमें से मैट्रिक देखो यहाँ पर मैट्रिक के कुल प्राप्त परसेंटेज प्लस में दोस्तों इंटरमीडिएट का परसेंटेज और इसके अलावा दोस्तों स्नातक यानी ग्रेजुएशन का कुल पर आपका जितना भी परसेंटेज आया, जैसे कि मैंने बोर्ड पर बताया सारा का परसेंटेज से दोस्तों तीन से आपको डिवाइड कर दिया जाएगा, जितना भी आएगा उसे जीरो पॉइंट एट से दोस्तों आपका गुना कर दिया जाएगा, जैसे मैंने बोर्ड पर बताया एग्जाम्पल के तौर पर वैसे ही दोस्तों, ठीक है। तो अपना खुद से निकाल सकते हो। तो ये दोस्तों आप लोग जान लिया। इसके अलावा दोस्तों जो दस अंक है ना आपका, ये देखो ये न्यूनतम अनुभव वर्ष से यानी एक्सपीरियंस का आधार पर आपका अंक है। अगर देखो यहाँ पर पढ़ो अनुभव में दोस्तों अतिरिक्त एक वर्ष पूर्व के कार्य अनुभव पर दो अंक है, दो से दोस्तों अगर ज़्यादा साल का एक्सपीरियंस है तो चार है, वैसे ही दोस्तों तीन साल से ज़्यादा पर छः है और चार साल से ज़्यादा का है आठ है और पाँच या पाँच साल से ज़्यादा का आपका एक्सपीरियंस है तो दस अंक है। तो भैया एक्सपीरियंस का आधार पर आपका नंबर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दोस्तों एक और पॉइंट है, तीसरा नंबर, बिहार में दोस्तों जो अवस्थित विश्वविद्यालय महाविद्यालय में उत्तीर्ण उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। अगर आप बिहार से दोस्तों विश्वविद्यालय, बिहार की यूनिवर्सिटी या दोस्तों बिहार के कॉलेज से आप पास हो ना, यूनिवर्सिटी या दोस्तों, ठीक है, यहाँ पे देखो विश्वविद्यालय आपका कॉलेज या यूनिवर्सिटी से पा, पास हो ना, तो उस पर दोस्तों आपका पाँच अंक है। तो बिहार के छात्रों के स्पेशल है, हालांकि यहाँ पर दूसरे राज्यों को भी बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, मगर दोस्तों बिहार वाले बच्चों को ज़्यादा प्राथमिकता दिया जाएगा अगर बिहार से आप लोग पास हो तो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिहार के विश्वविद्यालय और महाविद्यालय से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को पाँच अंक का अतिरिक्त दिया जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों देखो तकनीक यहाँ पर अतिरिक्त जो आपका योग्यता है ना, मान के चलो आपका कुछ उच्चतम क्वालिफिकेशन, हायर क्वालिफिकेशन, उस पर दोस्तों पाँच अंक है। तो इस प्रकार का दोस्तों आपका अंक है। देखो अतिरिक्त योग्यता पाँच अंक इस तरह है दोस्तों। देखिए स्नातकोत्तर में स्नातकोत्तर में पचहत्तर परसेंट अंक या उससे पाँच अंक है, या दोस्तों देखो स्नातकोत्तर में साठ परसेंट या उससे और पचहत्तर के बीच में मतलब दो अंक है। तो ऐसे ऐसे दोस्तों अंक है, तो उसके आधार पर एक्सपीरियंस पर आपका नंबर है। बाकी दोस्तों शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो ना, आठवां नंबर पॉइंट, तो आप लोग खुद भी इसके लिए पढ़ सकते हो। शैक्षणिक योग्यता का जो अंक है, ठीक है, तो अलग अलग है दोस्तों। मेगा सूची कैसे तैयार किया जाएगा, लेखपाल के लिए देखो दिखा देता हूँ। लेखपाल में दोस्तों अधिकतम आपका सौ अंक है, जिसमें शैक्षणिक योग्यता में पचासी अंक मिलेगा। लेखपाल के लिए पचासी अंक, टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का दोस्तों आपका जितना मार्क्स है उसमें जीरो पॉइंट एट फाइव से गुना हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे मैंने बोर्ड पर बताया ना जीरो पॉइंट एट से, तो लेखपाल के लिए जीरो पॉइंट एट फाइव से गुना हो जाएगा। एक्सपीरियंस में दस अंक है, तो वहाँ खुद भी आप लोग देख सकते हो। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम पर भी नोटिफिकेशन में डालूंगा, खुद भी देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों बिहार के विश्वविद्यालय से दोस्तों आपने पास किया होता पाँच अंक है, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आपका दिया गया है, ठीक है। तो ये सब दोस्तों ध्यान देने वाली चीज़ है। अब देखो यहाँ पर दोस्तों अनुलिपि के लिए सौ अंक पचहत्तर सेम वही दोस्तों कंडीशन है, अलग अलग मार्क्स है। अब देखो दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपको मैं बता दूं ना, एक चीज़ यहाँ पर अप्लाई करने वाले विद्यार्थियों को मैं बता दूं, यहाँ पर एक चीज़ लिखा गया, कोई भी जो अभ्यर्थी है ना राज्य के किसी दो जिलों में से एक से अधिक पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी दो से जिलों में आप लोग आवेदन कर सकते हो, ये चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्त, ये यहाँ पे लिखा गया। अब देखो संविदा दोस्तों यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया संविदा का नियोजन पात्रता संविदा पर है, तो दोस्तों ये चीज़ ध्यान रखिएगा, संविदा कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, बाकी यह सब पढ़ने लायक चीज़ अलग है। अब देखो क्वालिफिकेशन क्या चाहिए ना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही है। देखो क्वालिफिकेशन सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, देखो लेखपाल से। लेखपाल में दोस्तों आपका 160 सीट है। इसके लिए अगर आप बीकॉम किए हुए हैं ना, बीकॉम बीकॉम केवल करने वाले विद्यार्थियों के लिए है, तो बीकॉम होना चाहिए। चलो बीकॉम के साथ दोस्तों एक्सपीरियंस भी मांग रहा है। अब एक्सपीरियंस देखो भारत या राज्य सरकार के अधीन, यानी दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, जैसे कि भारत गवर्नमेंट या बिहार सरकार के दोस्तों अधीन कोई भी दोस्तों सरकारी संस्थाओं, संगठनों, वित्त पोषित संस्थाओं या दोस्तों आपका आईसीएसआर कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि दोस्तों इसके अलावा उद्यान, मत्स्य, पशु विज्ञान, डेयरी, वाणिज्यिकी, कृषि अभियांत्रिकी से संबंधित विश्वविद्यालय, महाविद्यालय आदि से लेखा कार्य में न्यूनतम तीन साल का अनुभव हो। ये ध्यान रखिएगा, भारत या राज्य सरकार से जो फंड मिलता है ना जिस संस्था को, उससे उसमें अगर आप काम किया है आपने तो तीन साल का, तो वो एक्सपीरियंस मांग रहा है। फिर से रिपीट करता हूँ, ध्यान से समझिएगा। देखो भारत या राज्य सरकार के किसी भी दोस्तों वित्तीय पोषित संस्था, जिसमें से आपका कृषि विज्ञान केंद्र है, आत्मा है, आत्मा, उसके बाद कृषि उद्यान है, पशु आपका हो गया पशु विभाग, ठीक है, पशु आप, आपका विज्ञान हो गया, डेयरी, ये सब में काम किया है तो आपका एक्सपीरियंस के आधार पर सिलेक्शन है, ठीक है। और देखो दोस्तों इसके अलावा ऊपर से ही बताता हूँ, चलो और पोस्ट प्रखंड तकनीकी प्रबंधक, ठीक है, इसमें दोस्तों आपका कृषि उद्यान, कृषि अभियंत्रण, वानिकी, पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान, मत्स्यिकी, उसके अलावा दोस्तों आ, यहाँ पर देखिए प्रौद्योगिकी विषय में स्नातक की डिग्री, ग्रेजुएशन, इस सब विषय में ग्रेजुएशन होना चाहिए। साथ में दोस्तों यहाँ पर देखो भारत या राज्य सरकार के अधीन सरकारी संस्थाओं या वित्त पोषित संस्थाओं से दोस्तों कृषि विज्ञान केंद्र में आत्मा में, इसके अलावा कृषि उद्यान, मत्स्य, पशु विज्ञान, डेयरी, वानिकी, कृषि संस्था से संबंधित विश्वविद्यालय या महाविद्यालय आदि के दोस्तों प्रधान के प्रधान द्वारा निर्गत यानी स्नातक के लिए न्यूनतम तीन वर्षों का और दोस्तों स्नातकोत्तर के लिए दो वर्षों का कार्य का अनुभव यानी एक्सपीरियंस यहाँ से होना चाहिए आप लोगों का। अब देखो सहायक तकनीकी प्रबंधक के लिए दोस्तों आपका देखो कृषि, कृषि उद्यान, कृषि अभियंत्रण, वानिकी, पशु चिकित्सक, पशु विज्ञान, मत्स्यिकी, ये सब संस्था से दोस्तों आपका क्वालिफिकेशन है तो भर सकते हो। और दोस्तों देखो इसके लिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। देखो अगर आप दोस्तों सहायक तकनीकी प्रबंधक जिसमें पाँच सौ सतासी पोस्ट है, तो इसके लिए क्वालिफिकेशन केवल मांग रहा है, इसके लिए एक्सपीरियंस जरूरी नहीं है, तो इसमें अप्लाई कर सकते हो आप लोग, अच्छा पोस्ट है। तो ये सब दोस्तों आपको बताना था तो हमने आपको बता दिया, ठीक है। बाकी अंशुलिपि के लिए जो छः पोस्ट पर वैकेंसी है इसके लिए आपका स्नातक होना चाहिए अंशुलिपि से, कंप्यूटर में छः माह का डिप्लोमा होना चाहिए, बाकी एक्सपीरियंस यहाँ पर लिखा गया है। तो आप लोग सारा कुछ हमने आपको बता दिया।
देखिए दोस्तों ऑफिशियल हमने आपको जो नोटिफिकेशन है ना उसमें हमने बता दिया आपका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस वगैरह सारा डाउट आपका क्लियर हो गया। अब देखो देखो दोस्तों इसमें क्या है ना, बहुत कम बच्चे अप्लाई करेंगे क्योंकि क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस बच्चों के पास है नहीं। जिनके पास है या जी कोई बच्चा अगर बनवा लेता है कहीं से तो भैया सिलेक्शन बिल्कुल कम नंबर पर होगा। अब देखो जॉब सरकारी है या प्राइवेट आप लोग पूछ रहे थे ना, देखो ये दोस्तों संविदा पर जॉब है, संविदा यानी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर। देखो बिहार में ज्यादातर जो वैकेंसियां निकलती है ना कॉन्ट्रैक्ट बेस पर निकलती है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको निकाल देगा, हालांकि दिया जाता है ना कि भैया तीन साल, जैसे कि इसमें है कि तीन साल के लिए मान के चलो लिखा है, लेकिन क्या तीन साल बाद निकाल देगा? देखो हमेशा कोई भी वैकेंसी बिहार का देखो ना, ज्यादातर में यही देखने को मिला है ना, बोलता है भैया इतना साल का, लेकिन निकालता नहीं है। आपको पता है कि बिहार में आंदोलन होता रहता है परमानेंट करने का, दोस्तों इलेक्शन आएगा, सरकार सरकार क्या करेगी, दबाव बनाएगा, पटना में चलो भैया धरना इधर उधर होता रहता है, धरना प्रदर्शन का, हमारा परमानेंट करो, एक साथ हजारों कर्मचारी अगर जुटते हैं ना तो परमानेंट हो ही जाता है, नहीं तो भैया आपका ये देख लेना ना कहीं नहीं निकालता है। एक तरह से आप बोल सकते हो ना, हालांकि सब कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है लेकिन निकालेगा नहीं, आप लोग कर सकते हो, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये आप लोगों को क्लियर हो गया, जॉब सरकारी है प्राइवेट, शुरू में आपको प्राइवेट तौर पे ही कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ही है, बाकी आगे चल के क्या होगा किसी को पता नहीं, हो जाता है दोस्तों सरकारी हो जाता है, ठीक है। अगर सरकारी नहीं भी होता है ना तो अर्ध सरकारी कर देता है। अर्ध सरकारी कहने का मतलब क्या है कि भैया साठ सालों के लिए, ठीक है, साठ सालों के लिए जॉब कर देगा भैया, साठ सालों तक आपको नहीं निकाले, ठीक है। हाँ, हालांकि दोस्तों मान के चलो सरकारी नहीं करे, चलो एक बात अलग है, लेकिन साठ सालों के लिए सिक्योर तो कर देगा कि भैया साठ साल तक आप नहीं निकलोगे। ये आगे की चीज़ है, क्या होगा हमने एक दोस्तों अनुमान बताया है आपको, ठीक है। तो ये दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा। तो यही आपको बताना था बच्चे, हम इसके बारे में बहुत सारा क्वेरी आ रहा था, हमने पंद्रह बीस दिन पहले बनाया हुआ था वीडियो, ठीक है, उसमें पूछ रहे थे ना आप लोग, तो ये सारा क्लियर कर दिया। जॉब प्रोफाइल क्या होगा, काम क्या होगा, अब देखो दोस्तों, जैसे लेखपाल का काम सहायक तकनीकी प्रबंधक है, प्रखंड तकनीकी प्रबंधक है, नाम से ही जाहिर है दोस्तों कृषि विभाग में अलग अलग दोस्तों काम है। जैसे लेखपाल का है, अनुलिपिक लिपिक का काम है, क्लर्क टाइप का होगा, मतलब स्टेनो टाइप का ये काम है, लेखपाल का है, मतलब कोई ज़्यादा मतलब ये नहीं है कि भैया भागम दौड़ वाला काम है, आराम से काम कीजिए। और सारा कुछ हमने आपको समझा दिया, ए टू जेड जानकारी आपको दे दिया, ठीक है। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग कोई सवाल बचा हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, कोई भी लेटेस्ट वैकेंसी है सारा अपडेट मिलता रहता है। धन्यवाद।